यह गाइस वेलकम बैक टू माँ चैनल इस वीडियो के अंदर हम देखेगे कि एम कैसे डेटा वन कंट्रोल से अनदर व्यू कंट्रोल के अंदर कैसे पास कर सकते हैं जैसे कि मैंने यहां पर डेमो बनाया है यहां पर मैंने दो टेक्स फिल लिए होई है इसके अंदर मैं योगेस पटेल वन्टू कर देता हूँ तो continue करने पर योगेस पटेल वन्टू जो यहाँ पर लेबल के उपर शो हो रहा है तो यह वीडियो इसलिए में बना रहा हूँ क्योंकि जब भी कोई भी डेटा आपको अगर दूसरे भी कंट्रोल के दर पास करना है तो यह simple trick है यह बाद रखना कि जो भी लेबल होता है उसको हम स्ट्रिंग के अंदर पहले store कर देंगे उसके बाद जो भी टेक्सपील है या टेबल यह जो भी है उसके अंदर सिब डेटा को हमें पास करना होता है ठीक है तो यह start करते हैं मैं तो इसको मैं close कर देता हूँ पहले तो सबसे पहले एक्सकोड ओपन करो क्रीट निए एक्सकोड प्रोजेक्ट उसके अंदर सिंगल एप्लिकेशन डेमो पास डेटा नाम देदेता हूँ नेक्स्ट एंड क्रियेट सबसे पहले जाते हैं मेंडर स्टोरी बोड के अंदर और वहाँ पहले तो टेक्सपील और वो सब को यहां पर मैं रख देता हूँ इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं ठीक है कॉपी एंड पेस्ट और यहां पर मैं उसका बैग्ग्राउंड कलर यहां पर मैं चेंज कर देता हूँ और डौनों टेक्सपील को सिलिक कर देते हैं और यहां पर यह जो उसके बाद बटन का नाम में दिदेता हूं continue एंड उसका कलर यहां पर मैं चेंज कर देता हूं ओके दिस एंड बैक्राउंड कलर भी चेंज कर देते हैं तो रखता हूं मैं यह ठीक है उसके बाद प्लेस होलडर में यहां पर लिख देता हूं एंटर नेम एंड एंटर इमेल ठीक है उसके बाद एक और व्यू कंट्रोल ले लेता हूं और यहां पर पेगराउड कलर प्रफेले तो यह सेट कर देता हूं मैं यहां पर यहां पर जो भी में दो टेक्स विल के उ devi पर जो भी लिखूँँगा वह यहां पर लेबल के ऊपर आ जाएगा त्य कह डेटा पास हो जाएगा तो यहां पर दो ले लेता हो पहले तो इस लेबल को ड्रैग और और इसको थोड़ा में बड़ा कर देता हूं copy and paste इसको यह आपर center में कर देता हूं ठीक है लोनों को center में ले लेता है ओके बैग्राउंड कलर चेंज कर देते हैं और उसको मैं center में ले लेता हूं ठीक है और इसकी font size 25 कर देते हैं and custom text और यह होगा black इसको में 25 कर देता हूं ठीक है तो यह इतना हो गया अभी view control को select करके editor में जाके embedded में जाना है और navigation controller को select कर दो तो यहाँ पर navigation controller मैंने ले लिया क्योंकि जब मैं continue के उपर click करूंगा तब दूसरे यह जो view control है वहाँ पर navigate होना पड़ेगा इसलिए इसका title में देता हूं view controller ठीक है और यहाँ पर title ले लेते हैं तो navigation bar इसको मैं यहाँ पर set कर देता हूं और इसका नाम देता हूं मैं second view controller ठीक है और इसके लिए file ले लेते हैं तो file में जाते है new file गुक्वाटेश क्लास और यहाँ पर मैं लिख देता हूं second view controller ठीक है ओके प्रेस नेक्स्ट एंड जस्क्रीट में जाके यह जो second जो मैंने मेरा view control हो उसकी file असान यहाँ पर मैं कर देता हूं second view controller and storyboard id में सेक देता हूं ठीक है यह यहाँ से दे देना नविगेशन करने के लिए ठीक है तो यहाँ पर storyboard id में सेक देता हूं जो है उसका मैं बना देता हूं txt email ठीक है उसके बाद button के लिए action होगी तो control प्रेस करके यहाँ पर action बना देता हूं में ui button and यह जो उसका नाइम में देता हूं continue ठीक है उसके बाद यह जो दो लेबल है इसका इसके भी बना देता है सेकेंड भी control के अंदर और जहाँ पर मैंने लेबल ने में एक लेबल इमेल बना तो यहाँ पर पहले तो मैं string बना देता हूं तो variable str name वो होगा मेरा string and वो है नेल ठीक है उसके अंदर कुछ भी नहीं है और variable बना देता हूं एक और string बना देता हूं email करके and वो भी नेल रखता हूं ठीक है अभी मैं क्या करूंगा कि जो भी label name जो भी label name है वो है मेरा str name and जो भी मेरा label email होगा वो होगा str email ठीक है ठीक है उसके बाद यहां पे मैं str जो मेरा name and email मैंने यहां पे set कर दिया ठीक है तो अभी क्या करते है अभी इसका meaning क्या है कि मेरी जो भी जैसे कि मैं string के उपर कुछ भी data pass करूंगा तो वो automatically label के उपर आ जाएगा यहां डारेक्ली लेबल के उपर data को पास नहीं कर सकता मैं string के उपर data pass कर सकता हूं so str name के उपर मैं कुछ भी पास करूंगा तो वो आ जाएगा label के उपर label name के उपर और str email के उपर जो भी मैं पास करूंगा वो आ जाएगा label email के उपर ठीक है तो अभी मैं जाता हूं व्यू कंट्रोलर में और यह जो मेरी बटन की क्लिप के उपर मुझे जो करना है वह अभी मैं कर देता हूं तो यहां पर लेट करके एक sec वह देते थे navigation controller sorry self.storyboard.initiatedViewController with identifier जो हमने storyboard id दिया था sec वह यहां पर लिखतो हो and then यह है मेरा second view controller ठीक है उसके बाद self.navigationController.pushViewController and animated is true तो इससे क्या होगा इतना code से वह navigate तो हो जाएगा देखो जैसे कि मैं run करके दिखते है iPhone X में run करते है इसको तो यह जो code वह simply navigation का है तो हमारी application का जो first view controller वह navigate तो होगा पर और को भी data pass नहीं होगा क्योंकि अभी हमने data कोई pass नहीं किया तो यह में सब हम check कर लेते है कि हमारा जो button की उपर click करने पर दूसरे view controller पर navigate हो रहा है कि नहीं हो रहा है तो यहां पर कुछ भी लिखते थे और continue पर click करने पर navigate तो हो रहा है पर data अभी पर पास नहीं हो रहा है तो वह क्यों नहीं हो रहा है क्योंकि देखो अभी मैंने सेक मैंने बोला कि second view control की property में use कर सकता हूं सेक के थ्रू तो यहां पर लिखते है सेक डॉट लिखना तो label email str email str name तो str name is equals to जो हमारा txt name है dot text ठीक है तो जो भी txt name dot test की जो भी property होगी वह str name के उपर आ जाएगी और str name की str name में वह अकर प्रॉपर्ट में pass कर दूंगा तो label के उपर वह पास हो जाएगा ठीक है उसके बाद set dot str email is equals to txt email dot text ठीक है तो email txt email के जो भी property होगी वह str email में जाएगी और str email जो है वो है मेरा lbl email ठीक है तो label है तो उसके उपर वह पास हो जाएगा तो simple सा यह fund आएगा इस तो इसको अभी run करते हैं और देखते हैं और उसके बाद मैं practically आपको समझा देता हूं तो अभी बटन के क्लिक के उपर जो भी text file के उपर में जो लिखूंगा जो भी नाम एड इमेल तो वह दूसरे व्यू country के उपर navigate भी होगा और डेटा हमारा पास भी हो जाएगा जैसे के यहाँ पर enter name तो यहाँ पर मैं अपना नाम लिख दिता हूं योगस पतिल एंड एंड एंटर इमेल तो यहाँ पर मेरा डेटा जो भी था वह पास हो गया तो देखो यहाँ पर हमने दो label लिए थे उसको हमने string के उपर डाल दिये और यहाँ पर जो यह दो text फिल है उसको मैंने वह जो string यह वहाँ पर डाल दिया तो अभी यह चला जाएगा तो यहाँ पर दोनों को connect करने के लिए string का हमने यूज किया है तो यह दो string जो भी label हो तो उसको string में डाल दो फिर जो भी value होगी जो भी आपको पास करना है उसको आपको डालना होगा जो भी string यह उसके अंदर ठीक है एकदम सिंपल है गाइस ठीक है अगर आपको कुछ भी query लगे तो आप प्लीस मुझे comment कर दो थैंक्यू सो मच गाइस पर वाचिंग मा वीडियो और मिलते अगले ट्यूटर के अंदर बाई